देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Scotland vs Netherlands के बीच होने वाले ICC world cup qualifier match की Dream11 Team और Dream11 Prediction के बारे में। और ये वाला मैच खेला जाएगा Queens Sports Club Bulawayo के ग्राउंड के ऊपर 6 जुलाई को दोपहर को बारह बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात देखो यार, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम Scotland और Netherlands के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, जिसकी मदद से आप अच्छी खासी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। वहीं देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब याद से कर दीजिएगा और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसा Telegram का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद जो भी अपडेट आएगी ना, final pitch report, playing 11 और टीम वगैरह, वो आपको Telegram पे प्रोवाइड की जाएगी और Telegram बिल्कुल फ्री है। और हाँ यार, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन प्लीज दबा दो। तो दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Scotland की टीम का अब तक इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर क्या परफॉर्मेंस देखने को मिला है। देखो दोस्तों, Scotland की टीम ने अब तक इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर छह मैच खेले हैं, जिनमें से पांच मैच जीते हैं। अगर हम इन मैचेस की बात करें तो Scotland की टीम ने पहले मैच में आयरलैंड को एक विकेट से हराया, दूसरे मैच में यूएई को 111 रनों से हराया, तीसरे मैच में ओमान को छिहत्तर रनों से हराया, चौथा मैच Scotland की टीम श्रीलंका से बयासी रनों से हार गई थी, पांचवें मैच में Scotland ने वेस्टइंडीज को सात विकेट से हराया और छठे मैच में Scotland ने जिम्बाब्वे को इकतीस रनों से हराया। यानी छह में से पांच मैच जीते हैं। और अगर देखो दोस्तों, इन छह मैचों के अंदर हम Scotland की तरफ से बात करें तो ये जो चार प्लेयर है ना, ये टॉप परफॉर्मर देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम है Brandon McMullen, जो कि इनके तीन नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। अगर इस प्लेयर के रिकॉर्ड की बात करें ना तो लास्ट मैच में दो विकेट चौंतीस रन, उससे पहले वाले मैच में 69 रन तीन विकेट, उससे पहले वाले मैच में जीरो रन पांच विकेट, उससे पहले वाले मैच में एक सौ छत्तीस रन एक विकेट, उससे पहले वाले मैच में चार रन एक विकेट और उससे पहले वाले मैच में दस रन पांच विकेट। और देखो दोस्तों, तीन चार मैचों के अंदर तो Brandon McMullen Dream11 के ऊपर कैप्टन या वाइस कैप्टन में से भी एक बना है। उसके बाद दूसरा नाम है Chris Greaves, जो कि राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm leg break bowling कर लेता है। रिसेंट रिकॉर्ड की बात करें तो एक विकेट, दो विकेट, चार विकेट छप्पन रन, पांच विकेट बाईस रन एक विकेट, बीस रन जीरो विकेट। यानी एक मैच को छोड़ दो, ऑलमोस्ट हर मैच में ड्रीम टीम में था और काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल के आ रहा है। तीसरा नाम है Mark Watt, जो कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है और बैटिंग भी कर लेता है। रिसेंट रिकॉर्ड की बात करें तो लास्ट मैच में इक्कीस रन एक विकेट, उससे पहले दो विकेट पच्चीस रन, उससे पहले एक विकेट चौवालीस रन, उससे पहले एक विकेट सैंतालीस रन, उससे पहले एक विकेट और उससे पहले तीन विकेट चौदह रन। यानी ऑलमोस्ट हर मैच में ये प्लेयर ड्रीम टीम में देखने को मिला है। और चौथा नाम है क्रिस सोल, जो कि right arm fast medium pacer है। लास्ट मैच में तीन विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले जीरो विकेट, फिर तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, यानी छह में से पांच मैचों के अंदर इस प्लेयर ने विकेट निकाले हैं। ये जो चार प्लेयर है इन चार प्लेयरों का रिकॉर्ड इन छह मैचों के अंदर आउटस्टैंडिंग देखने को मिला है Scotland की तरफ से। अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें Netherlands की टीम की, तो Netherlands की टीम ने भी इस साल आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर अब तक छह मैच खेले हैं, जिनमें अगर हम मैचेस के रिकॉर्ड की बात करें तो Netherlands की टीम ने पहला मैच जिम्बाब्वे के खिलाफ खेला था और Netherlands की टीम छह विकेट से वो मैच हार गई थी। Netherlands ने दूसरा मैच यूएसए के खिलाफ खेला था, वो मैच Netherlands की टीम पांच विकेट से जीत गई थी। तीसरे मैच में Netherlands ने नेपाल को सात विकेट से हराया था। चौथा मैच वेस्टइंडीज के खिलाफ था, वो मैच टाई हो गया था और उसके बाद सुपर ओवर में वो मैच Netherlands जीत गई थी। उसके बाद पांचवा मैच Netherlands श्रीलंका से हारी इक्कीस रनों से और छठे मैच में Netherlands ने ओमान को हराया चौहत्तर रनों से। यानी देखो दोस्तों, छह मैचों में से बात करें तो Netherlands की टीम ने अब तक चार मैच जीते हैं और इन छह मैचों में अगर हम Netherlands की तरफ से बात करें तो टॉप परफॉर्मर रहे हैं विक्रमजीत सिंह, ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में एक सौ दस रन जीरो विकेट, उससे पहले सैंतीस रन जीरो विकेट, उससे पहले तीस रन, उससे पहले आठ रन एक विकेट और उससे पहले अट्ठासी रन एक विकेट। यानी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, ओपनिंग करने आते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। दूसरा नाम है लोगन वैन बैक, जो कि इनके राइट आर्म मीडियम बॉलर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है। लास्ट मैच में थोड़ा फ्लॉप थे, उससे पहले वाले मैच में तीन विकेट लिए थे, उससे पहले वाले मैच में अट्ठाईस रन एक विकेट, उससे पहले वाले मैच में चार विकेट, उससे पहले वाले मैच में बारह रन एक विकेट। यानी छह में से चार मैचों के अंदर ये प्लेयर ड्रीम टीम में देखने को मिला है। उसके बाद तीसरा नाम है बस डे लीडे, जो कि चार नंबर के प्लेयर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं। लास्ट मैच में उनतालीस रन जीरो विकेट, उससे पहले इकतालीस रन तीन विकेट, तैंतीस रन दो विकेट, इकतालीस रन दो विकेट, चार रन दो विकेट, चार रन एक विकेट। ऑलमोस्ट हर मैच में ड्रीम टीम में था और दो तीन मैचों में तो सीवीसी भी बन चुका है। और चौथा नाम इनकी तरफ से स्कॉट एडवर्ड, जो कि इनके कप्तान है, विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं। हालांकि लास्ट मैच में चार रन बना के फ्लॉप हो गए थे, लेकिन उससे पहले सड़सठ सड़सठ जीरो सड़सठ तिरासी, यानी देखो दोस्तों छह में से दो मैचों में फ्लॉप है, बाकी जो चार मैचों में परफॉर्मेंस दिया ना उनमें सिक्सटी प्लस रन बनाए हैं इस प्लेयर ने। तो ये जो चार प्लेयर है Netherlands की तरफ से, उन प्लेयरों का रिकॉर्ड आउटस्टैंडिंग देखने को मिला है इन छह मैचों के अंदर। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं Scotland की क्या पॉसिबल Playing XI हमें इस मैच में देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, Scotland की तरफ से अगर हम बात करें तो क्रिस्टोफर मैकब्राइड और मैथ्यू क्रॉस ओपनिंग करने आएंगे। उसके बाद तीन नंबर बैटिंग करने आएंगे Brandon McMullen, यानी ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो George Munsey, Richie Berrington, Thomas McIntosh और माइकल लिस्क थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं, इवन क्रिस ग्रीव भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। और अगर हम बॉलिंग की बात करें तो Chris Sole, Safyaan Sharif, Mark Watt, Chris Greaves, ये चार बॉलर मेन, पांचवा बॉलर इनके पास Brandon McMullen जो मेन बॉलर है। छठा बॉलिंग ऑप्शन इनकी टीम लास्ट मैच में यूज किया था माइकल लिस्क, जिन्होंने दो विकेट निकाले थे। यानी ये छह बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं इनकी तरफ से। मैं आपको लास्ट मैच का थोड़ा सा बॉलिंग सिनेरियो समझा देता हूं। लास्ट मैच में क्रिस सोल ने सात ओवर की बॉलिंग की थी, Brandon McMullen ने आठ ओवर की, साफियन शेरिफ ने छह पॉइंट एक ओवर की, Mark Watt ने नौ ओवर की बॉलिंग की, क्रिस ग्रीव ने पांच ओवर की बॉलिंग की और माइकल लिस्क ने छह ओवर की बॉलिंग की। आपको बता दूं इससे पहले जो मैच हुए थे ना उनके अंदर माइकल लिस्क बहुत ही कम बॉलिंग कर रहे थे, लेकिन लास्ट मैच में माइकल लिस्क ने छह ओवर की बॉलिंग की थी और दो विकेट निकाल के थोड़ा डिफरेंशियल निकल के आए थे। बाकी जो ऊपर वाले पांच प्लेयर है ना, ये आप इनके मेन बॉलर मान के चल सकते हो। यहाँ पे माइकल लिस्क बॉलिंग कर सकते हैं छठे बॉलर के तौर पे, या फिर क्रिस्टोफर मैकब्राइड जो कि राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं, ये भी बॉलिंग कर सकते हैं छठे बॉलर के तौर पे। यानी यहाँ पे इनका एक बॉलर ये चेंज हो सकता है। बैटिंग की अगर हम बात करें तो Brandon McMullen काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। उसके बाद एक दो मैचों से मैथ्यू क्रॉस भी ठीक ठाक बैटिंग कर रहे हैं, यानी ये दो प्लेयर ठीक ठाक बैटिंग कर रहे हैं। उसके बाद देखो दोस्तों डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए जॉर्ज मंजी रह सकते हैं, ग्रैंड लीग के काफी अच्छा प्लेयर है। उसके बाद अगर हम बात करें तो Richie Berrington रह सकते हैं ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल प्लेयर, अगर Scotland की टीम पहले बैटिंग करे तो। बाकी हाई चांस है यही Playing XI देखने को मिलेगी। एक चीज और बता दूं, अगर यहाँ पे पहले बॉलिंग करे ना Scotland की टीम, तो फिर क्रिस सोल और साफियान शेरिफ हाई चांस अपने 10-10 ओवर की बॉलिंग करेंगे, जिसमें क्रिस सोल को तो हर कोई बंदा सेलेक्ट करेगा क्योंकि रिसेंट रिकॉर्ड काफी अच्छा है, लेकिन साफियान शेरिफ आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकता है Scotland की तरफ से। आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे Max O'Dowd और विक्रमजीत सिंह, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं वेस्ले ब्रेसी, यानी ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Bas de Leede, Teja Nidamanuru, Scott Edward, Saqib Zulfiqar और लोगन वैन बेक तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की बात करें तो Ryan Klein, Aryan Dutt, Clayton Floyd, Logan van Beek, उसके बाद बस डे लीडे, उसके बाद शाकिब जुल्फिकार, ये पांच छह बॉलर मेन हो गए। उसके बाद विक्रमजीत सिंह भी कभी कभार बॉलिंग करने आ जाते हैं। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग का सिनेरियो अगर हम देखें तो लोगन वैन बेक ने आठ ओवर की बॉलिंग की थी, रियान क्लेन ने नौ ओवर की बॉलिंग की थी, बस डे लीडे ने नौ ओवर की बॉलिंग की थी, Aryan Dutt ने दस ओवर की बॉलिंग की थी। यानी ये जो चार बॉलर थे इन्होंने मेन बॉलिंग की थी। उसके बाद शाकिब जुल्फिकार ने तीन ओवर की, क्लेटोन फ्लोइड ने चार ओवर की और विक्रमजीत सिंह ने एक ओवर की बॉलिंग की थी। यानी यहां से भी हम अगर देखें ना तो Logan van Beek, Ryan Klein, Bas de Leede, Aryan Dutt, चार ये मेन बॉलर। और ये जो ग्राउंड है ना ये Bulawayo का ग्राउंड है, इस ग्राउंड के ऊपर साकिब जुल्फिकार का परफॉर्मेंस अच्छा है, तो पांचवा बॉलर आप मेन साकिब जुल्फिकार मान के चल सकते हो। बाकी क्लेटन फ्लोइड और विक्रमजीत सिंह थोड़े ओवर की कम ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। बाकी अगर इनकी बैटिंग की बात करें तो लास्ट के दो मैचों से विक्रमजीत सिंह और वेस्ले ब्रेसी बैटिंग में कमाल कर रहे हैं। हालांकि देखो दोस्तों Max O'Dowd भी ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन है, उसके बाद Teja Nidamanuru भी ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। लेकिन वही बात है, अगर Netherlands का टॉप ऑर्डर जल्दी कोलैप्स होगा तभी इस प्लेयर को बैटिंग करने का मौका मिल सकता है। बाकी स्कॉट एडवर्ड को जब जब मौका मिलता है अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है। तो ये इनके आपको मोस्ट प्रोबेबली Playing XI देखने को मिलेगी Netherlands की।
अब दोस्तों हम हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेते हैं, उसके बाद टीम बनाएंगे। सबसे पहले हम विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट कर लेते हैं। देखो और विकेट कीपर में Scotland की तरफ से मैथ्यू क्रॉस ओपनिंग करने आते हैं। लास्ट मैच में अड़तीस, उससे पहले चौहत्तर, उससे पहले लगातार चार मैचों में फ्लॉप थे। उसके बाद थॉमस मैकेंटोस छह नंबर बैटिंग करने आते हैं, अब तक कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, आप स्कोर कार्ड देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर। उसके बाद अगर हम Netherlands की तरफ से बात करें तो स्कॉट एडवर्ड छह नंबर में बैटिंग करने आ सकते हैं। लास्ट मैच में चार रन थे, लेकिन उससे पहले दो बार सड़सठ सड़सठ रन, उससे पहले एक बार जीरो, फिर सड़सठ और फिर तिरासी रन, यानी चार मैचों में इस प्लेयर का परफॉर्मेंस भी अच्छा है। उसके बाद नोहा कारिया को खेलने का मौका नहीं मिला। अब देखो दोस्तों यहां से बात करें ना तो मैथ्यू क्रॉस और स्कॉट एडवर्ड का रिकॉर्ड ठीक है, आप चाहो तो आप इनमें से किसी को भी ले सकते हो। उसके बाद देखो दोस्तों अगर हम बैटिंग के बारे में बात करें तो हमारे पास Scotland की तरफ से Richie Berrington पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, राइट हैंडेड बैट्समैन है। लास्ट के तीन मैचों में सात, तेरह, दस फ्लॉप थे। उससे पहले एक मैच में साठ रन, एक सौ सत्ताईस रन, दस रन, यानी छह में से दो मैचों के अंदर परफॉर्मेंस अच्छा है। उसके बाद जॉर्ज मंजी चार नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में इकतीस रन, उससे पहले अठारह रन, उससे पहले इंजरी की वजह से मैच नहीं खेले थे। उसके बाद क्रिस्टोफर मैकब्राइड ओपनिंग करने आते हैं। देखो दोस्तों अगर हम बात करें ना तो लास्ट के छह में से मात्र एक मैच था ना छप्पन रन एक विकेट, जो पहला मैच था उसके अंदर परफॉर्मेंस अच्छा था, उससे पहले एवरेज ही परफॉर्मेंस देखने को मिला इस प्लेयर का, लेकिन वही बात है ओपनिंग करने आता है तो डिफरेंशियल भी निकल के आ सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे Netherlands की तरफ से विक्रमजीत सिंह ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में 110 रन जीरो विकेट, उससे पहले सैंतीस रन जीरो विकेट, उससे पहले 30 रन दो विकेट, उससे पहले आठ रन एक विकेट, अट्ठासी रन एक विकेट। काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, हालांकि बॉलिंग थोड़ी कम करता है लेकिन बैटिंग से भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहा है। उसके बाद हम Max O'Dowd ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में पैंतीस, उससे पहले जीरो, उससे पहले छत्तीस, उससे पहले नब्बे, छब्बीस, उनसठ, यानी छह में से तीन मैचों में प्लेयर ड्रीम टीम में देखने को मिला था, तो डिफरेंशियल रह सकता है, ग्रैंड लीग का सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। उसके बाद Teja Nidamanuru है, पांच नंबर बैटिंग करने आते हैं। अब तक अगर हम बात करें छह मैचों में तो एक मैच में एक सौ ग्यारह रन है और एक मैच में अट्ठावन रन है, मात्र दो ही मैचों में परफॉर्मेंस है, लेकिन वही बात है बैटिंग भी थोड़ा नीचे करने आता है। अगर विक्रमजीत सिंह, Max O'Dowd जैसे प्लेयर जल्दी आउट होते हैं तो उस केस में प्लेयर परफॉर्मेंस दे सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों वेस्ले ब्रेसी है, तीन नंबर बैटिंग करने आता है, राइट हैंडेड बैट्समैन है Netherlands की तरफ से, लास्ट मैच में सत्तानवे, उससे पहले बावन, उससे पहले सत्ताईस, यानी लास्ट के तीन मैचों में प्लेयर ड्रीम टीम में जगह बनाने में सक्सेसफुल रहा है, लेकिन उससे पहले तीन उनतीस चार, उससे पहले तीन मैचों में थोड़ा फ्लॉप देखने को मिला है, लेकिन लास्ट मैच में सत्तानवे रन बनाए थे, ये आप देख सकते हो। उसके बाद देखो दोस्तों अगर हम ऑलराउंडर की बात करें तो हमारे पास Scotland की तरफ से Michael Leask, right handed batsman, off break bowling कर लेते हैं। लास्ट मैच में दो विकेट अड़तालीस रन, कमाल का परफॉर्मेंस था और मेरे हिसाब से लास्ट मैच में इस प्लेयर को सबसे कम सिलेक्शन किया होगा लोगों ने, क्योंकि उससे पहले इस प्लेयर के जीरो विकेट थे, बॉलिंग नहीं की थी, एक विकेट था, यानी उससे पहले तीन मैचों में बॉलिंग से कोई कमाल नहीं कर पाया था, लेकिन इस मैच में बॉलिंग कर सकता है। अब उसके बाद अगर हम बात करें तो क्रिस ग्रीव है, right arm leg break bowling कर लेता है, राइट हैंड बैट्समैन है। लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले चार विकेट, उससे पहले अगर हम बात करें तो पांच विकेट, एक विकेट, ऑलमोस्ट हर एक मैच में विकेट निकाला है और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है। उसके बाद Brandon McMullen तीन नंबर बैटिंग करने आता है, बताने की जरूरत है नहीं, मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बता दिया, कमाल का प्लेयर है। उसके बाद देखो दोस्तों अगर हम बात करें तो हमारे पास Scotland की तरफ से जैक जावरिस, शायद इसको खेलने का मौका नहीं मिलेगा। वहीं देखो दोस्तों अगर हम बात करें Netherlands की तरफ से Logan van Beek right arm medium bowler है, आठ नंबर बैटिंग करने आ सकता है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। लास्ट मैच में विकेटलेस था, लेकिन उससे पहले एक मैच में तीन विकेट, उससे पहले अट्ठाईस रन एक विकेट, उससे पहले चार विकेट, उससे पहले बारह रन एक विकेट, यानी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे सकता है। उसके बाद बस डे लीडे है, चार नंबर बैटिंग करने आता है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेता है। लास्ट मैच में उनतालीस रन बनाए थे, विकेट नहीं मिला था, लेकिन उससे पहले इकतालीस रन तीन विकेट, तैंतीस रन दो विकेट, काफी अच्छी फॉर्म आप यहाँ पे रिकॉर्ड देख सकते हो। और देखो दोस्तों ये प्लेयर भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद Saqib Zulfiqar leg break spinner है, लास्ट मैच में विकेटलेस था, लेकिन ये वाला जो मैच है ना, ये वाला मैच खेला जाएगा Bulawayo के ग्राउंड के ऊपर, और इस ग्राउंड के ऊपर इस प्लेयर ने दो दो विकेट ली हुए हैं दो तीन बार, तो ये प्लेयर थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों इनकी तरफ से शारिज अहमद को लास्ट मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था, अगर खेलेगा तो लेग ब्रेक बॉलिंग कर लेता है। अपने कैरियर में दस मैचों में तेरह विकेट है शारिज अहमद के। माइकल लेविट को भी खेलने का मौका नहीं मिला था। अब अगर हम यहाँ पे बॉलिंग की बात करें तो हमारे पास Scotland की तरफ से Safyaan Sharif right arm fast medium bowling कर लेते हैं। लास्ट के दो मैचों में एक एक विकेट, उससे पहले जीरो, उससे पहले चार विकेट, एवरेज परफॉर्मेंस है, लेकिन अगर Scotland की टीम पहले बॉलिंग करे तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद Mark Watt left arm orthodox bowler है Scotland की तरफ से, हर मैच में ड्रीम टीम में था प्लेयर, बार बार रिकॉर्ड बताने की जरूरत है नहीं। उसके बाद क्रिस सोल की बात करें, right arm fast medium pacer है, लास्ट मैच में तीन विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले जीरो, उससे पहले तीन, उससे पहले एक, उससे पहले सत्रह रन दो विकेट, यानी अच्छा बॉलर है, ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट निकालता हुआ आ रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें तो ए नाइल्स को खेलने का मौका नहीं मिला था, हमजा ताहिर को लास्ट मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था और ए इवांस को भी लास्ट मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था। अगर इनमें से कोई खेलेगा तो उस प्लेयर के रिकॉर्ड मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। अब देखो दोस्तों अगर हम बात करें Netherlands की तरफ से तो Aryan Dutt right arm off break bowler, last match में तीन विकेट, लेकिन Aryan Dutt की एक खास बात है कि ये पूरे दस ओवर की बॉलिंग करता है। अगर यहाँ पे Netherlands की टीम पहले बॉलिंग करती है तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद Clayton Floyd left arm orthodox bowler, last match में zero wicket. Vivaan Kingma last match नहीं खेला था। उसके बाद Ryan Klein right arm fast medium pacer, last match में दो विकेट, ये प्लेयर भी अपने पूरे दस ओवर की बॉलिंग करता है, तो इसकी ये आप खास बात देख सकते हो। बाकी मैंने यहाँ पे आपको सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड बता दिया है। अब हम टीम बनाएंगे। अब देखो दोस्तों हमने सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लिया, अब हम टीम बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला नाम है Brandon McMullen. देखो दोस्तों राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेता है, बैटिंग कर लेता है, तीन नंबर ही बैटिंग करने आता है, टीम में रखना जरूरी। दूसरा नाम लोगन वैन बीक, आठ से दस ओवर की बॉलिंग करेगा और लोअर मिडल ऑर्डर में बैटिंग भी करेगा, इंपॉर्टेंट है। तीसरा नाम है बस डेलीडे। देखो दोस्तों तीन नंबर पे या चार नंबर पे बैटिंग करने आएगा और बॉलिंग भी करता है, तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है। और चौथा नाम है Chris Greaves, right arm leg break spinner है। सबसे पहले मैंने ऑलराउंडर सेक्शन के लिए ये चार प्लेयर चूज कर लिए। अब अगर हम बॉलिंग की बात करें, देखो यार बॉलिंग के अंदर Mark Watt और क्रिस सोल दोनों का रिकॉर्ड काफी अच्छा देखने को मिला रिसेंट मैचों के अंदर, तो अभी के लिए मैंने इन दोनों को ले लिया। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो विक्रमजीत सिंह को लिया और विकेट कीपिंग की बात करें तो मैंने स्कॉट एडवर्ड को लिया। मैंने अभी के लिए ये आठ प्लेयर एक बेस के तौर पे चूज किए। अब देखो दोस्तों जो तीन प्लेयर है ना वो आपको रोटेट करने पड़ेंगे और वही आपका टीम डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा। अभी के लिए मैं सेफ ऑप्शन जाऊं तो मैंने विक्रमजीत सिंह को लिया, उसके साथ साथ मैंने वेस्ले ब्रेसी को ले लिया। उसके बाद अगर हम ऑलराउंडर में जाएं तो मैं ऑलराउंडर के अंदर माइकल लिस्ट को ले लेता हूं और एक प्लेयर मेरे को चूज करना है वो मैं साकिब जुल्फिकार को ले लेता हूं। तो मैं एक इस टाइप की टीम बना के चल रहा हूं अभी के लिए जो मेरे को सेफ लग रही है। अगर इस टीम में हम कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें, देखो यार सिंपल सी बात है, Brandon McMullen सेफ कैप्टन है, वाइस कैप्टन बस डेलीडे है, ये वाली एक टीम बनी है। इस टीम के अंदर आप एक आधा चेंज भी कर सकते हो, जैसे यहाँ पे आप वेस्ले ब्रेसी को हटा के अगर आप चाहो तो आप मैथ्यू क्रॉस को मौका दे सकते हो, स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बन जाएगा। अगर आप यहाँ पे ये चाहो कि स्कॉट एडवर्ड को आप हटाना चाहो तो आप स्कॉट एडवर्ड को हटा के यहाँ पे हो सकता है Max O'Dowd को मौका दे दो, ये स्ट्रक्चर बन जाएगा। एक चीज और बता देता हूँ, अगर यहाँ पे बाई चांस Netherlands की टीम पहले बॉलिंग करे उस केस के अंदर Aryan Dutt ना ये दस ओवर की बॉलिंग कर सकता है, इसको टीम में रखना पड़ सकता है। पिच का बिहेवियर देख के मैं टीम में रखूंगा, इसलिए मैं आपको फाइनल Telegram पे बताऊंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। या फिर एक प्लेयर और है रियान क्लीन, इसको टीम में रखना पड़ सकता है। यानी मैं बेस टीम वही रखनी जो हमने सात आठ प्लेयर सेफ देखे थे, हमको एक दो प्लेयर को चेंज करना है। Safe captaincy vice captaincy Brandon McMullen और बस डेलीडे है। हालांकि अगर आप चाहो तो आप क्रिस ग्रीव के साथ भी कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी में से कुछ शेयर कर सकते हो। बाकी अभी के लिए मैं Brandon McMullen और बस डेलीडे के साथ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जा रहा हूं, आप चाहो तो आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो। तो देखो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Scotland और Netherlands के बीच होने वाले ICC world cup qualifier match की Dream11 Team Prediction. उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।